आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशीफल को आज का राशी याद कर संकरांती रहने वाली है शुरी का करक रसी हो रहा है आज मित्रों आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जानना है एक एक मोहरतो गवाय में जानना है तो डिस्किप्शन में आज के धर्मसिक्षा पंचांग का लिंक दिया हुआ है वहाँ जाकर आप आज का पंचांग बिल्कुल ही विस्तार जान सकते हैं एक एक मोहरतो गवाय म मित्रम आज का 12 रासीफल आपको बताना आरम करों उससे पहले आए हम सभी मिलकर एक नजर डालें आज के गरहों के स्थितिपन क्योंकि गरहों के स्थितिपन पूरा का पूरा रासीफल निर्भर करता है आज गुरू राहू दोनों एक साथ मेश शासी में चंद्रमा सूर्य ह दोनों एक साथ मितृमराशी में बुद्ध करक रासी में, सुक्र, मंगल के साथ सिंग रासी में, केथव तुलाराशी में, सनी कुम रासी में विराजित है मितृमराशीं चंदर्मा आज रात लिखे दस बसगा बिशंड मिर्थ तक रहने वाए तो अदुपांत लक्ति की मदद जरूर करें इससे आपको भी जीवन फायदा होगा आपके पिता या उच्छ अधिकारियों का सहयोग आपको आज प्राप्त होगा सामाजी कारियों में आपके रुची बनी रहेगी मन में नए नए विचार आएंगे इन विचारों को सहेज कर अपने जीवन म आगे बढ़ें स्वाधिष्ट भोजन का आनेंद रहा पाएंगे परिवार के साथ किसी धार्मी क्यात्रा पर जाने के या धार्मी कारिक करने के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं आज किसी गिलत फैमी के कारण आपके और आपके प्रियेजनों के बीच लाई जगरे हो स सकता है जो आतक नोकुरिक करते हैं उनको ओफिस में ऐसे लोगों से साब्धान रहना चाहिए जो उनके दोस्तों हैं लेकिन उनकी च्छवी विगारने की कोशिस करते रहते हैं विद्यार्थी की बातकित विद्यार्थियों के लिए आज के मिलालदा रहने वाला है पढ़ जीवन साथी के साथ समय विताए इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों को अच्छा महसूस होगा आज किन चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तापके इस सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रंग नीला राएंग लखी निमबर रहने वाला तीन बात खान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आपका मन आत्मी स्वास से भरपूर रहेगा लेकिन मन में नाकारात्मक विचार आ सकते हैं छोती मोटी परेशानियां आएंगी लेकिन उन परेशानियों पर विजह प्राप्त करने की कोशिस करें कुछ नए विचार आपके यह फाइदय मन साबित हो सकते हैं आज अगर आप किसी की मदद करते हैं तो उसका फाइदा आपको भी कहीं न कहीं मिलेगा बिना जांच परताल के किसी व्यविशाय या कानूनी दस्तावेज पर हस्ताक्षर तो बिल्कुल भी ना करें इससे आप मुस्किलों में पर सकते ह व्यापार उधन की बातकेद आज आपको व्यापार में लाव होगा व्यापार में जो भी आपके प्रतिदंदी हैं उन पर आप विजय प्राप्ट कर सकते हैं जो दातक नुकरी कर रहे हैं उनके लिए आज किन अच्छा रहने वाले आपके सीनियर या बॉस आपके काड़ इसे प्रभावित हो सकते हैं लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि अपने बॉस के सामने खुद की पैर भी ना करें इससे निगेटीव प्रभाव पर सकता है विद्यार्थी की बातकित प्रतिकुता परिछा के त्यारी करने वाले विद्यार्थी अपने दिद इच्छा सकती से लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं तो अपनी परहाई पर ध्यान दें स्वास्ति की बातकित आज आपको मौसमी बिवारियों को लेकर सतरकता रखनी चाहिए आपके सररिक और मानसिक बिवारी की जर्थ आज आपका दुख हो सकता है वियायाम करें खुले हवामें टाहलें आज के न हडी सबजियां खाएंगे तो आपके लिए शुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रंग पीला रंग लकीन अमबर रहने वाले दो बात केंगे मिथुन रासिकी मिथुन रासिम चंत्रमा प्रथमस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपको आपके दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा आज कोई भी निर्ने भावकतावस ना ले ऐसे निर्नेों से आप परिशानी में पर सकते हैं बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ती हो सकती है आपको आज भागे का साथ में मिलेगा परिवार के किनी दो सर्षियों के बीच मनमोटाओ बढ़ सकता है अगर आज पूरे परिवार के साथ किसी धार में कारी को करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी आपको आपके सहकरिमियों का सहियों प्राप्त होगा तो पहले सही सचेत रहें अगर कहीं निवेस करने का मन बना रहें तो एक बार अनभवी लोगों की सलाह जोड़ लें कज लेने से आप बिल्कुल बचें विद्यार्थी की बात के तो आज आपका मन परहाई में लगेगा आप जिस लक्ष की प्राप्ति चाहते हैं उसके लिए अच्छी योजना बना कर करी महनत करें सफलता आपको मिलेगी स्वास्त की बात करत आज आपको अपने स्वास्त के परती सचेत रहना चाहिए जिन जातकों को हाई यलो ब्लेट प्रेसर के सिकायत रहती है वो आज अच्छा महसूस करेंगे प्रेम समंद की बात के तो आज आपके जीवन साथी के साथ आपकी नोगजोंग भी हो सकती है बाद में सब कोई ठीक भी हो जाएगा और विवाहिद जातक प्रेम समंद में कोई भी निया रिष्टा बनाने से पहले आज सामने वाले को जोड़ परखें आज आपके प्रेम समंदों में किसी प्रकार की चिंता उत्पन हो सकती है आज किन केला खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग पीला रंग लकी नमर रहने वाला एक बात केंगे करकरासी की करकरासी में चंतरमा बारह हुए इस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप अगर आप किराय के मकान में रहते हैं तो मकान मालिक के साथ आपके समन्द विगर सकते हैं तो यहाँ पर साभानी बरतनी चाहिए आपको आज आपको संतान के तरफ से खुसी हो सकती है परिवार में साकरातमक बातावमेंसकन बनेगा किसी पुरानी समस्या का अंत भी संभव है आपके आत्मिस्वास में कमी आ सकती है साथ ही अपने वानी पर नियनतन रखें क्योंकि आज आपके लगाई ज्यगरे के योग भी बन रहे हैं आफिस में आपके सीनियर आपको किसी काम को लेका रे उकसा सकते हैं धहरी से काम ले या एक सोची समझी साज़िस भी हो सकती है व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में हानी का सामना करना पर सकता है आज आप किसी के साथ पार्टनर्शिप पर व्यापार करते हैं तो उनके साथ मिलकर आप अपने व्यापार को लाब में भी ले जा सकते हैं। अगर अच्छी योद्ना बनाएंगे और उस पर अमल भी करेंगे तो आप अपने हानी को लाब में भी बदल सकते हैं। विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा। परहाई के लाब अने चियों में समय बरवातना करें अपने परहाई पर ध्यान दें। सिख्छा के छेतर में विद्यार्थियों का दिक्कत का सामना करना पर सकता है। स्वास्त की बात के आज आपका मन असान्त रहेगा, मेडिटेशन करना आपके लिए लाब दैग भी सिद्ध होगा, जुआ तक हाय बलेट पेसर डियाबटी या दिल किरोगी है, उन्हें अपना ध्यान विशेश तोर पर रखना चाहिए, प्रेम समंध की बात के प्रेम समंध में मिठास उत्पन होगी, प्यार के जार करने के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है, आज किन दूद्ध या दूद्ध से बने भी चीज़े खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग महरून रंग लखी नम्मर नौ रहेगा, बात कर नए कारी के लिए प्रेरित भी रहेंगे और इस नए कारी में आपको सफलता भी मिलेगी, नए लोगों से मिलना और दोस्ती होना संभव है, आपको आज कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भी करना पर सकता है, लेकिन अगर आप अपने बुद्धी का इस्तेमाल करेंगे, तो पारिवारिक समस्या सुधारने में आपको सफलता की पापती होगी, आज आपके धहरी में कमी आ सकती है, जिसके कारण आपके बने हुए कारी भी बिगर सकते हैं, व्यापार और धन की बात करें, तो आज आप अपने बात करने की छमता और काम करने की छमता से, अपने आए में बढ़ोतरी होगी जो या तक नोकरी कर रहे हैं उनके सीनियर अधिकारी उनसे परसन न रहेंगे आज किसी को कर्ज देने से बिल्कुल बचें अगर कोई बहुत ज़रत्मन ब्रक्ति ना हो तो उसे पैसे भी उधार ना दें क्योंकि ऐसे पैसे आपके डूब सकते हैं विध्यार्थी की बात के विध्यार्थियों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला हैं आज आप अपनी पढ़ाई के लिए अनकूल इस्तिति का अनुभव करेंगे तो ऐसी स्तिति का लाभ जो उठा हुए जदा ज़दा अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें स्वास्त की बात के तो आज आप खान पान का ध्यान रखें पेट समन्दित किसी दिक्कत का सामना आपको करना पड़ सकता है प्रेम समन्द की बात के छोटी छोटी बातों को लेकर आप अपने जीवन साथी साज उलज सकते हैं एक दूसरे से वादव्यात की स्थिति उत्पन हो सकती है लेकिन यह सब होने के बाब जूद आपके रिस्ते मधूर बने रहेंगे जीवन साथी या प्रेमी पेमिका के साथ समय विताएं इससे आपके प्रेम समन्द अच्छे बनेंगे आज किन चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रा गुलाबी रहेंग लखी नमर रहेगा पाँच बात करेंगे अब कन्यारासी की कन्यारासी म्चंद्रमा दसमें अस्थान में विराजी थै जिसके प्रसुब आज आपके कारी छेतर में आपको सम्मान की प्राप्ति होगी आप जो भी काम करते हैं उसमें प्रोथ साहन आपको मिल सकता है आपके प्रतिदुंदियों को परास्त करने में आपको सफलता की प्राप्ति होगी अपने घर के कारियों में आज आप वैस्त भी रहेंगे भगवान के परती आपकी आस्था बढ़ेगी लेकिन संतान के तरफ से थोड़ी चिंत आपको अज रह सकती है तो अपने संतान का ध्यान रखें आज घर में कलह का माहौल भी बन सकता है आज आप आत्मी स्वास से भरपूर रहेंगे परंतु पिता के स्वास्त से थाचिंत भी रहेंगे वैपार अधन की बातके आज आप में आत्मी स्वास भरपूर होने के कारण आप मानसिक तरुपर मजबूत नजर आएंगे जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा जोरा तक नोकरी कर रहें उन्हें अपने सहकर्मियों से चुनती मिल सकती है आज आपके खर्चे भी ज़्यादा हो सकते हैं तो फिजूल खर्चों पर नियंतन जोर रखें विद्यार्थी की बातकेद आज आपके मित्र आपका ध्यान परहाई से भठका सकते हैं मोईल फोन में ज़्यादा समय परवाद ना करें अपने परहाई पर ध्यान दें स्वास्त की बातकेद आज आपको अपने स्वास्त के परती सचेत रहना चाहिए कोई पुराने विवारी आपको आज परिशान कर सकती है कुछ जातकों को जोरों का दर्द परिशान कर सकता है तो हलका व्यायाम करना आपके लिए अतियुत्तम रहेगा प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है जीवन साथी के साथ आज आप समय विदा पाएंगे साथ ही आप यह भी जान पाएंगे कि आपका पाटनर आप से कितना प्यार करता है आज किन उरत की डाल खाएंगे ताप के लिए सुब रहेगा आप के लिए आज का सुब रंग पीला रंग लकी नम्मर आठ रहेगा बात करेंगे अब तुलारासिकी तुलारासिम चंदरबा नौवे इस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आप अपनी बातों को समाज में अच्छे धंक से रख पाएंगे जिसके फ्रसुप आपके चाहने वालों की संख्या में विर्दी भी होगी अगर आप राजमिती से जुरे होएं तो उसका भरपूर लाब भी आपको मिलेगा आपके संतान का सहयोग भी प्राप्त होगा आपको कोई पुराना फसा हुआ रुका हुआ काम भी पुरा हो सकता है सरकारी कारियों से आपको लाब भी मिलेगा आज आपको आपके मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा आज आप मानसिक सांती का अन्भाव भी करेंगे कुछ जाता किसी अग्यात भाई से परिसान भी रह सकते हैं व्यापार उधन की बाते चाहे व्यापार करते हो जॉब करते हो आपके अधिनस्त क्रमचारियों का सहयोग प्राप्त होगा किसी करीबी मित्रिया सगे समन्धियों की मदद से व्यापार में लाब भी हो सकता है आज आपके व्यापारी की पर्तिदंदी आपको व्यापार में नुक्सान पहुचाने की कोशिस भी कर सकते हैं लेकिन व्यापार में आपके इस्तिती फिर भी अच्छी बनी रहेगी स्वास्त की बात कर आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है मानसिक सांथी का अनभवी करेंगे प्रेम समंध की बात कर प्रेम समंधों को सुधरिर बनाने के लिए आज अपने जीवन सांथी के साथ समय विताएं अपने आपको उचा और अपने जीवन सांथी को नीचा खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग औरेंज क्लर लखी नमर रहेगा दो, बात करेंगे विश्ची क्रासी की, विश्ची क्रासी में चंद्रमा आठ वे इस्थान में विराजित हैं, जिसके फ्रसुप आज आपको परिवार जुनों का साथ मिलेगा खास करके बरे भाई बानों से माता पिता से भी कुछ आर्थिक सायोग मिल सकता है परिवार में सुक सांति का माहौल भी बना रहेगा जिसके भसुप घर में साकरतमक्ता भी रहेगी लेकिन आज आपके लिए लड़ाई जहरे के योग बनना है तो आपको सबसे अच्छे समन बना के रखने के प्रयास करने होगे खास करके सगे समन्धियों से परोशियों से किनी किनी जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी आज मिल सकता है लेकिन किसी नए पर भुरोषा करने से पहले उसकी जाच जोरू करें आज आपके जिद्धी रवाई की वगयसे आपको कुछ नुकसान हो सकता है तो कल्पनाओं के पीछे ना दो रहें, सोच समझकर ही काम लें, अगर अपने पिता और धर्मगुरु की सलाह से किसी कारी को आप करेंगे, तो उसमें आपको सफलता की प्राप्ती होगी, व्यापार अधन की बात के तो आज आपको व्यापा आज आपके सहकर्मी, आपके बड़े प्रतिद्री सावित हो सकते हैं, इस से बचने के लिए अपने सीनियर के सामने अपने आपको अच्छे से परजेंट करें, आज आपके खर्चों में विर्दी भी होगी। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आजकें सामाने रहने वाला है, अपने समय को बरबाद करने से बचें, समय का एक एक पल महतपूर्ण है, उस पल का लाब जो उठावें, अभी अपना ध्यान सिर्फ पर सिव अपने पढ़ाई परी लगावें, स्वा भी बनेंगे, आपको कोई पार्टनर भी आज मिल सकता है, लेकिन पार्टनर का चुनाओ करने में साब्धानी बढ़ते हैं, प्यार के जहार करने से आज आज आपको बचना चाहिए, आज किन गुर खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबरंग स रह सकता है, आज अगर आपको जीवन का कोई बड़ा फैसला लेना हो, तो किसी अनभावी लोग की सलाह जोड़ ले, आज आपके मन में कोई नकारतमक विचार आ सकते हैं, जिसके करन आपका कारी भी प्रभावित हो सकता है, आज आज आपकी बोली गई बातों को आपके प ओफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ भी आपका समय अच्छा बीतेगा, व्यापार अधन की बातके तो व्यापार के दृष्टी से आज किन आपको लिए अच्छा रहने वाल है, जो आतक व्यापार करते हैं, उन्हें व्यापार में लाब होगा, समान व्या प्रेम समन्द की बात के तो विवाहित जातकों को आज जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा जुवातक और विवाहित हैं उन्हें कोई नया पार्टनर भी मिल सकता है आज किन तांबे के बरतर्ण में पानी पीएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाइट येलो कलर लकीन मर रहेगा छे बात करें मकर रासिकी मकर रासिम चंदरमा छटे स्थान में विराजित है जिसके फ्रस्व आज आपकी कारियों के दिखता रहेगी कारी छित में परिवारतन का मन भी आपका हो सकता है आज आप अपनी वानी की मदूरता से बहुत सारे कारियों को लिपड़ा सकते हैं अगर आप अपनी वानी पे अंकुष नहीं लगाएंगे तो बहुत साई लोगों के आक्रोस का सामना आपको करना पर सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको मिल सकता है आपके परिवार की पर्तिष्ठा बढ़ेगी अगर कुछ नया कारी आरम करना चाहते हैं तो उसमें कुछ समस्या उत्पन नहों सकती है मन में किसी परकार की चिंताएं भी रह सकती है व्यापार और धन की बात के तो अगर कहीं आपके पैसे बकाया है तो वहां से पैसे वसूली की पूरी संभावना बन रही है पिछले करीद को आप चुका पाएंगे व्यापार मगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है तो उसे खत्म करना अब अतियावसेक हो गया है इस से वरना बहुत ज़्यादा हानी का सामना आपको करना पड़ सकता है विद्यार्थी की बात के तो आज आप आपका मन परहाई में लगेगा आज आपको थनावपूर्ण वातार ब्रहने रहने की सला बिलकुल भी नहीं दी जा रही है प्रेम समंध की बात के तो आज आपका पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा जीवन साथी को समय दें और उसे समझें इससे आपके प्रेम समंध में नई उर्जा का संचार भी होगा लेकिन प्रेम समंधों में सोच समझ का आगे बरहें किसी तीसरे व्यक्ति की वज़े से आपके प्रेम समंधों में दरारतपन ना होने दें आज के इन गेहूं से बनी वीची यह खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग गुलाबी रहें लगी नमर तीन रहने वाला हैं बात केंगे कुम्भरासी की कुम्भरासी म चंदरमा पांच में इस्थान में भी राजित है जिसके फ्रसुप आज आपको कई परकार के परेसानी हो से मुक्ति मिल सकती है कलात मक्कारियों में आपके रिची बढ़ेगी आपके व्यक्तिति में सकारातम बदलाव आसकता है आज अपनी माता के साथ कुछ समय जोर बिताएं और उनकी मन निसित्री को समझें इससे आपको असी मन की सांतिर प्राप्त होगी यदि आप साधी सुधा हैं तो आपके सवस्राल पक्ष से किसी के साथ वादवियाद हो सकते हैं तो यहाँ पर साधानी आपको बरत्नी चाहिए आज आप अपने बच्चों की परहाई को लेकर चिंतित रह सकते हैं इसके लिए आपको अपने बच्चों की परहाई में रुची समझनी होगी बच्चों को उनके के इरियर के परती प्रेरिद भी करें व्यापार और धन की बात के तो व्यापारियों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है आपके आत्मिस्वास में विर्धी होगी जिसका फाइदा आपको व्यापार में मिलेगा आज किसी जुरत्मन ब्रक्ति को धन का धान जरूर करें नोकरी करने वाई जातकों के लिए आज किन सामान ने रहने वाल है नोकरी में परिवर्तन का मन भी आपका हो सकता है कुछ जातकों को सट्टे बाजी से अदलाब भी हो सकता है विद्यार्थी की बात के अगर तो विद्यार्थियों का मन चंचल रह सकता है अपने आपको सोसल मीडिया और मुआल फून से थादूर रखें अब आपको अपने केरियर के परती सचेद भी हो जाना चाहिए स्वास्त की बात के आज आपको किसी परकार की चिंता रह सकती है मन असांत भी रहेगा जो आतक पहले से बिमार हैं उन्हें अपने स्वास्त का ज्याध्यान रखना चाहिए प्रेम समन्त की बात के तो आज आप जीवन साथी को समय दे जीवन साथी पर किसी परकार का सक करने से पहले सचाई को जानने की कोशिस करें अगर आप लंबे समय से प्यार की जहार की सोच रहें तो यह समय आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है आज किन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग पीला रंग लकी निमर चार रहेगा बात करेंगे मीन दासी की मीन दासी मचंदरमा चौथे स्था में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आज आप किसी पर भी अपनी बातें थोपने की कोशिस ना करें यहां से आपको नुकसान हो सकता है आपके दोस्तों के साथ अच्छे समद बना के रखने का आपको प्रयास करना चाहिए उनसे लड़ाई जगर की संभावना बन रही है सांती से कर काम लेंगे तब के बहुत सारे कारी बें बन भी सकते हैं अपने लगन रात्विस्वास से आप अपने कारियों को बहतर धंक से कर पाएंगे जो आतक मीडिया से जड़े हुए हैं लेकिन उनके लिए आज के ने अच्छा रहने वाला है व्यापार अधन की बातकेद आज आज आप अपने साहस और प्राक्राम के बल पर अपने कारे छेत में सित्धी को सुधार सकते हैं आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा यस और केरती में विर्धी होगी आपके व्यापार में तेजी देखने को मिलेगा अपने काम पर फोकस रखने का प्रयास कने तो फायदा आपको हो सकता है नोकरी करने वाई जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों से मद्वेद बर सकते हैं तो यहाँ पर आपको साधाने निश्ची तरपर रखनी चाहिए अपने फिजुल खर्चों पर नियंतन भी रखना चाहिए विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थी को सिक्षा के छेतर में सुवफलों की प्राप्ती होगी तो डटकर मेहनत करें सफलता मिलेगी स्वास्त की बातकेद जिन जातकों को जोरू का दर्द या गठिया से समद्ध समस्या रहती है उन्हें आज परिशान हो सकती है आज आपका ब्लड प्रेसर नौर्वल रहेगा व्यायाम करें योग करें इससे आपको स्वास्त में फाइदा होगा प्रेम समद्ध की बातकेद आज आपके जीवन साथी के साथ किसी दूस्ते के वजह से मत्भेद उत्पन हो सकते हैं तो कुछ भी सोचने से पहले बातों को गहराई से जोर जाने आज की मसूर की दाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग हारा रंग लकी ने मुरेगा छे तो मित्रों ये तो थाज के बारा रासी का रासी फल आप जानेते हैं आज का सुब समय आज का सुब समय यानि की गुलिकाल रहने वाल है दिन के दो बच कर दस मेश लेकर दिन के तीन बच कर तरपन मेर तक इस समय में कोई नया कारी आरम करेंगे उसमें आपको सबलतात लगेगी और आज के दिने एकर दर्पन तेकर यात रहम करेंगे किसी नए कारी को करेंगे तो आपके कारी बनेंगे तो मित्वर ये दुत आज का संपून, विस्थित और सटिक राशीफल इसी तरह की अन्य ग्यान उर्दक वीडियो के लिए कल के संपून रासिफल के वीडियो के लिए जुरेरे धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहे हैं धर्मसिक्षा जैमाता दी